Hello guys, welcome back to Be the Topper. This is part 11 of chapter 2 Primary and Secondary Market of class 11th Financial Markets Management. तो इससे पहले हम लोग 10 पार्ट्स इसके कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हो तो उनको देख लेना, मतलब 10 पार्ट्स हो गए, बहुत ज़्यादा हो गया, पर because ये चैप्टर ही बहुत लेंथी है और इसको मतलब एक ही वीडियो में पूरा ख़त्म कर देना सही नहीं होगा, इसलिए मैं छोटे छोटे पार्ट्स ही बना रही हूँ। तो आज के इस वीडियो में हम लोग I think यही थोड़ा बहुत डिस्कस कर पाएंगे। तो चलो शुरू करते हैं गाइस। और अगर आपको notes चाहिए हो class 11 के तो आप मेरा telegram channel ज्वाइन कर लो, तो एक दो दिन में मैं आपको वहाँ पर notes प्रोवाइड करा दूँगी, क्योंकि अभी थोड़ा सा मैं बिज़ी हूँ। बाकी मैं पहले ही बहुत कुछ करा चुकी हूँ, तो अगर आपने वो भी नहीं देखा तो आप वहाँ पर ज्वाइन हो जाओ, तो आपको वो मिल जाएंगे और आगे भी मिलते रहेंगे। तो अभी हम शुरू करने वाले हैं। What do's and don'ts should an investor bear in mind when investing in the stock market? मतलब कि जब कोई बंदा स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर रहा है तो उसको क्या बातें, क्या डूज होते हैं, क्या डोंट्स होते हैं, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, <clears throat> सॉरी, ये सोचना होता है। तो एंश्योर that the, सबसे पहला पॉइंट जो है वो ensure that the intermediary has a valid SEBI registration certificate. ये सारी बातें आप लोगों को पता है, बट फिर भी थोड़ा बहुत मतलब कर लेते हैं कि आपको जो भी आप इंटरमीडिएरी के थ्रू किसी ब्रोकर के साथ काम कर रहे हो तो आपको देखना है कि वो सेबी में रजिस्टर हो, उसके पास सर्टिफिकेट हो और वो भी ओरिजिनल, जिसको आप कहाँ पे चेक कर सकते हो। अगर आपने पिछला वीडियो देखा है तो हम लोगों ने बताया था मैंने आपको कि हम लोग सेबी की वेबसाइट पर भी जाके चेक कर सकते हैं कि कौन कौन सा ब्रोकर वहाँ पर रजिस्टर्ड है। Enter into an agreement with your broker, sub broker, setting out terms and conditions clearly. मतलब अपने ब्रोकर या फिर सब ब्रोकर के साथ आप एक अग्रीमेंट करो जहाँ पर सारे टर्म्स और कंडीशंस क्लियरली लिखी हुई हों। Ensure that you give all your details in the know your client form. मतलब कि जैसे ही सब ब्रोकर या फिर ब्रोकर के थ्रू आप ट्रेडिंग करने जा रहे हो तो मतलब आपको नो your client एक फॉर्म होता है जो कि आपका ब्रोकर आपसे भरवाता है, तो उसमें आप सारी चीज़ें एकदम डिटेल अपनी सही दो, सब कुछ दे दो ताकि कोई बाद में कोई प्रॉब्लम ना आए। Next is ensure that you read carefully and understand the contents of the risk disclosure document and then acknowledge it. मतलब रिस्क डिस्क्लोजर एक डॉक्यूमेंट होता है कंपनी का बेसिकली, जिसमें आपको ये पता लगता है कि कंपनी में जिस भी मैं सिक्योरिटी में पैसा लगा रहा हूँ या लगा रही हूँ तो इसमें कितना रिस्क हो सकता है, कितना रिस्क इसके अंदर छुपा है, तो उसको डिस्क्लोज करने के लिए एक डॉक्यूमेंट बना देते हैं। तो उस डॉक्यूमेंट को आपको बहुत केयरफुली रीड करना है और उसके सारे कंटेंट को समझ लेना है। मतलब कि अगर वहाँ पर लिखा है कि सिक्योरिटी में हाई वोलेटिलिटी है, मतलब हाई रिस्क है, तो भी आप अगर इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप पागल ही कहे जाओगे ना। तो मतलब क्यों कर रहे हो, अगर आपको समझ में आ रहा है कि बहुत ज़्यादा रिस्क हो सकता है तो क्यों कर रहे हो? मतलब पैसा आपका फ्री का है जो आपको लॉस करवाना है अपने पैसे को, नहीं ना। तो इसीलिए सारी चीज़ें ध्यान से पढ़नी है।
Insist on a contract note issued by your broker only for trades done each day. मतलब कि अपना जो ब्रोकर है आप उससे कहो कि भाई देखो तुम एक दिन में मेरे बिहाफ पर जितना भी ट्रेड कर रहे हो, ट्रेड में बाइंग एंड सेलिंग दोनों आ जाता है, तो आप मुझे उसका कॉन्ट्रैक्ट नोट दो। कॉन्ट्रैक्ट नोट मतलब ये तो बात जो है वो अग्रीमेंट में लिखी होनी चाहिए कि जो हमारा ब्रोकर है वो हमको कॉन्ट्रैक्ट नोट देगा ही देगा, ओके, क्योंकि ये हमारे पास एक प्रूफ होता है। और अगर फ्यूचर में किसी ब्रोकर ने अगर कोई आपके संग कोई घपला कर दिया और अगर आप जाओगे ना किसी के पास कहने की मतलब मुझे हेल्प करो या फिर मतलब किसी अथॉरिटी के पास जाओगे तो they won't help you if you don't have the contract note. तो इसलिए कॉन्ट्रैक्ट नोट लेना ज़रूरी होता है। Ensure that you receive the contract note from your broker within 24 hours of the transaction. आपको ये इंश्योर करना है कि जब भी आपकी ट्रांजैक्शन हुई है उससे 24 घंटे के अंदर अंदर आपको कॉन्ट्रैक्ट नोट मिल जाए। Ensure that the contract note contains details such as broker's name, trade time and number, transaction price, brokerage, service tax, securities transaction tax, etc. and is signed by the authorized signatory of the broker. आपको ये इंश्योर करना है कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट नोट आपको मिल रहा है उस पर ब्रोकर का नाम लिखा हो, ट्रेड टाइम का नंबर हो, ट्रांजैक्शन कितने प्राइस पे हुआ वो लिखना है, ब्रोकरेज कितनी लेती और लिया है ब्रोकर ने, जो कि मैक्सिमम जो है वो आपको मुझे बतानी है। जितनी भी ब्रोकर मैक्सिमम ब्रोकरेज चार्ज कर सकते हैं वो आप कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे बताना, ठीक है। सर्विस टैक्स होना चाहिए उस पर, सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स होना चाहिए, ये सब चीज़ें हैं। और ऑथराइज सिग्नेटरी साइन होना चाहिए ऑथराइज सिग्नेटरी के द्वारा। मतलब ऐसा ये इसलिए कि मतलब ये सारी जो चीज़ें हैं वो कॉन्ट्रैक्ट नोट में बताती है कि ये रियलिटी में ओरिजिनल है, फेक नहीं है। To cross check genuineness of the transaction, log in to the NSE website www.nseindia.com and go to the trade verification facility extended by NSE। मतलब अगर आपको अपने ब्रोकर पे ऐसा लग रहा है कि मे बी वो आपसे झूठ बोल रहा है या बोल रही है, तो आप जेन्युइननेस के लिए चेक कर सकते हो, या फिर झूठ नहीं भी बोल रहा तो आप खुद से भी चेक कर सकते हो अपने ट्रांजैक्शन के बारे में। आप गूगल पर या फिर क्रोम पर इसको जब डालोगे www.nseindia.com तो आपके पास एक विंडो दिख जाएगी जहाँ पर आपको ट्रेड वेरिफिकेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने ट्रांजैक्शन के बारे में पता चल जाएगा। Issue account payee cheques, demand drafts in the name of your brokers only. ये बोल रहे हैं कि अगर आपका ब्रोकर, जैसे कि आपको अपने ब्रोकर को देखो ब्रोकरेज देनी है, है ना, तो उसमें अगर या फिर आपको कोई भी पैसा अगर आपको देना है तो उसको सिर्फ आप अपने ब्रोकर के नाम पर ही इशू करो। ऐसा नहीं कि उसका एक दोस्त है या उसकी एक सहेली है, फिर उसकी मम्मी है, उसकी पत्नी है, उसकी वाइफ है, उसका उसकी बेटी, उसका बेटा, नहीं, जो ब्रोकर है उसके नाम पर ही आपको चेक इशू करना है as it appears on the contract note, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं ये कॉन्ट्रैक्ट नोट पे अपीयर होती हैं।
ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है इन सब चीज़ों का। अब आ जाते हैं, while delivering shares to your broker to meet your obligation, ensure that the delivery instructions are made only to the designated account of your broker only. जब आप अपने ब्रोकर को शेयर को डिलीवर कर रहे हो, जैसे कि मान लो आपने कुछ भी, आप कुछ सेल कर रहे हो, तो आप अपने शेयर्स जो है वो अपने ब्रोकर को दे रहे हो, ठीक है, तो आपको ये इंश्योर करना है कि जो आपकी जो डिलीवरी जा रही है वो ब्रोकर के डेजिग्नेटेड अकाउंट में ही जा रही है, जो कि लिखा गया है कॉन्ट्रैक्ट नोट पे कि इस अकाउंट में जाएगी तो उस अकाउंट में ही जानी चाहिए, ऐसा नहीं कि किसी भी डीमैट अकाउंट में जा रही है, ठीक है। Insist on periodical statement of accounts of funds and securities from your broker. मतलब कि आपको अपने ब्रोकर से कहना है कि देखो पीरियोडिकल स्टेटमेंट अकाउंट के फंड की, सिक्योरिटी का जो फंड है, सिक्योरिटीज एंड अकाउंट्स फंड्स का जो अकाउंट्स के बारे में जितनी भी स्टेटमेंट है वो पीरियोडिकली मुझे दो, ठीक है, ये आपको अपने ब्रोकर को बोलना है। और आपको ये भी इंश्योर करना है, please ensure that you receive payment deliveries from your broker for the transaction entered by you within one working day of pay out date. मतलब कि अगर आपको कोई पेमेंट रिसीव करनी है, कोई डिलीवरी रिसीव करनी है अपने ब्रोकर से, तो आप ये इंश्योर करो कि आपको वन वर्किंग डे के अंदर अंदर वो पे आउट मिल जाए। वो पे आउट फंड का भी हो सकता है या फिर वो सिक्योरिटी का भी हो सकता है। उसके बाद आपको इंश्योर करना है कि ensure that you do not undertake deals on behalf of others or trade on your own name and then issue cheques from a family member, friends और बैंक अकाउंट। आपको ये इंश्योर करना है कि आप किसी भी और व्यक्ति के नाम पर या फिर अपने नाम पर आप ट्रेड को अंडरटेक नहीं करेंगे आप, क्योंकि वो जो चीज़ें होती हैं वो ट्रेडिंग मेंबर के नाम से ही होता है, ठीक है। और आप चेक इशू नहीं करना अपने फैमिली मेम्बर, फ्रेंड्स और बैंक अकाउंट, किसी की भी बैंक अकाउंट से। Similarly the demat delivery instruction slip should be from your own demat account, not from any other family member. मतलब कि अगर कोई डिलीवरी आपके अकाउंट से जा रही है तो डीमैट डिलीवरी जो इंस्ट्रक्शन स्लिप है वो भी आपके अकाउंट, आपके अपने डीमैट अकाउंट की होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि किसी दूसरे की स्लिप पकड़ा दिया आपने, ठीक है। Do not sign blank delivery instruction slip while meeting security pay in obligation. अब पे इन क्या होता है? पे इन मतलब होता है देना, ठीक है। जब आपको सिक्योरिटीज देनी है तो उसको बोलेंगे यहाँ पर सिक्योरिटी पे इन ऑब्लिगेशन। तो आपको किसी, जब भी आपके ऊपर किसी के सिक्योरिटी को पे इन करने की ऑब्लिगेशन आ रही है तो आप ऐसा नहीं करेंगे कि आप किसी भी ब्लैंक डिलीवरी इंस्ट्रक्शन स्लिप पे साइन कर दें, ठीक है। फिर उस पर मतलब ब्लैंक पेपर पे तो गाइस कभी भी साइन नहीं करने चाहिए, क्योंकि उस पर बंदा कुछ भी लिख सकता है, ठीक है ना। और आजकल वैसे भी इतना चल रहा है, सबको एक दूसरे को पागल बनाने के चक्कर में ही पागल हुए पड़े, तो मतलब नहीं करना है इन सब चीज़ों की। छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसको आप ध्यान रखा करो। आपने देखा भी होगा आपके घर में अगर बड़े हैं तो वो लोग भी अगर आप कुछ भी लेटर साइन करवाते हो तो ब्लैंक पेपर पे साइन नहीं करते हैं, क्योंकि उस पर कुछ भी लिख सकता है कोई। तो ये बातें आपको जब आप ट्रेड कर रहे हो तो भी ये बातें ध्यान रखनी है।
No intermediary in the market can accept deposit assuring fixed return. मान लो कि कोई इंटरमीडिएरी आपसे कह रहा है, जैसे कि मान लो I am a broker and I am telling you कि भाई देखो इस वाले शेयर में पैसा लगा दो, बिल्कुल भी रिस्क नहीं होगा, एकदम फिक्स रिटर्न है कि 50% के रिस्क रिटर्न आपको मिल ही जाएंगे। तो भाई साहब ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ऐसे जो भी, जैसे मैं बोल रही हूँ यहाँ पे तो मैं फ्रॉड हूँ, मैं फेक हूँ, ठीक है, तो आपको इस बात पे यकीन ही नहीं करना। Hence do not give your money as deposit against assurance of returns. मतलब आप अपना पैसा ऐसी किसी भी जगह पर नहीं लगाएंगे जो आपको रिटर्न्स के एश्योरेंस दे रही हैं कि यहाँ से आपको इतने परसेंट का जो डिपॉजिट का जो रिटर्न है वो आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। तो आपको ऐसा पैसा नहीं लगाना है। Next point, portfolio management services could be offered only by intermediaries having specific approval of SEBI for PMS. PMS यही है, portfolio management service. Hence do not part your funds to unauthorized persons for portfolio management. अगर किसी बंदे को अपना पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस चाहिए, मतलब पोर्टफोलियो उसको मैनेज करने के उसने कितने पोर्टफोलियो बेसिकली एक पूरा रिकॉर्ड है ना, तो एक अनऑथराइज्ड पर्सन को आपको नहीं देना है, क्योंकि ये सिर्फ इंटरमीडिएरी ही कर सकते हैं, और वो इंटरमीडिएरीज जो कि सेबी में रजिस्टर्ड हो, जिनको सेबी से अप्रूवल मिला हो इस चीज़ का। तो आपको किसी भी अनऑथराइज पर्सन को अपना पोर्टफोलियो मैनेज करने के लिए नहीं देना है। Next point, delivery instruction slip is a very valuable document. Do not leave signed black delivery instruction slip with anyone while meeting pay in obligation. Make sure that correct ID of authorized intermediary is filled in the delivery instruction form. आप देखो डिलीवरी इंस्ट्रक्शन जो फॉर्म है, जो स्लिप है, वो बहुत ही वैल्यूएबल डॉक्यूमेंट होता है। तो आपको ऐसा ब्लैंक डिलीवरी स्लिप जो साइंड है उसको किसी के साथ भी छोड़ना नहीं है, मतलब अपने पास रखना है संभाल के। और जब भी आपकी पे इन की ऑब्लिगेशन आ रही है तो आप उसको देखो कि आपने करेक्ट आईडी सब कुछ डाला है कि नहीं, क्योंकि अगर आपने गलत चीज़ें डाली होंगी तो गलत अकाउंट में पे इन चला जाएगा, जो कि नुकसान हो सकता है ना आपको भी, और जो बंदा आपके संग ट्रेडिंग कर रहा है, आपके संग काम कर रहा है, उसको भी नुकसान होगा। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। Be cautious while taking funding from authorized intermediaries as these transactions are not covered under settlement guarantee mechanism. ये कह रहे हैं कि जब भी आप किसी ऑथराइज्ड इंटरमीडियरी से पैसा ले रहे हो, मतलब अगर आप फंड ले रहे हो, ट्रांजैक्शन कर रहे हो मतलब उनके साथ में, तो आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि ये जो चीज़ें होती हैं वो सेटलमेंट गारंटी मैकेनिज्म में नहीं आती हैं। सेटलमेंट गारंटी मैकेनिज्म गाइस एक ये चीज़ होती है, जैसे कि मान लो आपने अपने ब्रोकर, बेसिकली ना ब्रोकर को पैसे देने होते हैं हम लोगों को, कि ताकि अगर मैं कभी भी फ्रॉड कर दूं तो जो मेरी जो काउंटर पार्टी है, मान लो कि मैं अपने शेयर बेच रही थी, नहीं मान लो मैं खरीद रही थी, ठीक है, तो मुझे क्या करना था, मुझे पैसा देना था जिससे मैं खरीद रही थी उसको, बट बीच में मैं फ्रॉड, मैं चली गई, मैं भाग गई, मैंने कहा नहीं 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 मुझे नहीं करना, ठीक है। तो जो मेरा ब्रोकर है और वो जो दूसरा बंदा है वो तो परेशान हो जाएगा ना। तो क्योंकि ब्रोकर ने मुझसे पहले से सेटलमेंट गारंटी फंड ले रखा है, तो वो जो सेटलमेंट गारंटी फंड होता है उसको वो यूज़ करते हैं सेलर को देने के लिए, ताकि भले मैंने फ्रॉड कर दिया या मैं भाग गई, मैंने कुछ भी करा, तो उसकी वजह से दूसरे बंदे को नुकसान ना हो, ठीक है। Insist on execution of all orders under unique client code allotted to you, मतलब कि आपको इंसिस्ट करना है कि जो भी आपको यूनिक क्लाइंट कोड अलॉट किया गया है उसी के अंडर में सारे ऑर्डर्स एग्जीक्यूट हों, और do not accept trades executed under some other client code to your account. मतलब किसी और के क्लाइंट कोड को यूज़ करके अगर आपके अकाउंट में कोई भी ट्रांजैक्शन की जा रही है, कोई भी ट्रेड अगर आपके अकाउंट से किए जा रहे हैं, तो आप उसको नहीं एक्सेप्ट करो। When you are authorizing someone through power of attorney for operation of your DP account, DP मतलब depository account, make sure that, मान लो जैसे कि हम घर की भी या फिर किसी भी चीज़ की पावर ऑफ अटर्नी दे देते हैं ना, मतलब कि मेरे बाद इस बंदे के पास भी पावर है, तो अगर आप किसी को भी अपना डिपॉजिटरी, जैसे कि डीमैट अकाउंट जो हमारा होता है, अगर उसको आप हैंडल करने के लिए किसी को अथॉरिटी दे रहे हो तो आपको क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है। Your authorization is in favour of registered intermediary only, मतलब सिर्फ रजिस्टर्ड इंटरमीडियरी को आपको वो अथॉरिटी देनी है। Authorization is only for limited purpose of debits and credits arising out of valid transaction executed through that intermediary only. मतलब जो भी ऑथराइजेशन है वो सिर्फ लिमिटेड पर्पस के लिए होना चाहिए कि आप सिर्फ डेबिट एंड क्रेडिट करोगे जो कि वैलिड ट्रांजैक्शन से हो रही हैं, ठीक है, बाकी ऐसा नहीं कि सब कुछ काम करने लग जाओगे। You verify DP statement periodically, say every month, fortnight, to ensure that no unauthorized transaction have taken place in your account. मतलब कि जो डीपी डिपॉजिटरी जो स्टेटमेंट देती है उसको आपको पीरियोडिकली चेक करना है ताकि आपको पता लगता रहे कि कोई भी बंदा जिसको भी मैंने पावर ऑफ अटर्नी दे रखी है मतलब गलत काम तो नहीं कर रहा मेरे अकाउंट से। तो ये वाली चीज़ें आपको चेक करनी है। Authorization given by you has been properly used for the purpose for which authorization has been given. Authorization आपने जिस भी पर्पस के लिए दिया है उसको आपको देखना है कि वो पूरी तरीके से वो पर्पस फुलफिल हो रहा है कि नहीं। In case you find wrong entries, please report in writing to the authorized intermediary. अगर आपने मान लो कि अपने पीरियोडिकली चेक आउट किया अपने डीपी स्टेटमेंट को और आपने देखा कि कोई अनऑथराइज्ड चीज़ें हो रही हैं, कुछ रॉन्ग एंट्रीज हो गई हैं, तो आपको अपने ऑथराइज्ड जो इंटरमीडिएरी है उसको लिखना है, ठीक है, उसको राइटिंग में देना है।
Next point, do not accept unsigned duplicate contract note. ये वाली बात तो जो थी वो आपको पहले भी बताई कि कोई भी अनसाइंड या फिर डुप्लीकेट कॉन्ट्रैक्ट नोट आपको नहीं लेना है। अब आपको नहीं लेना है अनसाइंड या डुप्लीकेट, तो आपको पहले ये पता होना चाहिए ना कि ओरिजिनल कैसा होता है। तो ओरिजिनल कैसा होता है इसके लिए आप आपकी बुक में भी दे रखा है एक पिक्चर, उसको भी आप ऊपर देख सकते हैं, और जो मैंने आपको कुछ बातें बताई थी ऊपर उसको भी आप ध्यान रखेंगे। Don't accept contract note sign by any unauthorised person. ये वही बातें हैं कि अनऑथराइज पर्सन ने अगर साइन किया हुआ है तो आप उसको मत लो। Don't delay payment deliveries of securities to broker. अगर आप कोई पेमेंट करने वाले हो पैसे की या डिलीवरी करने वाले हो सिक्योरिटी की, तो उसमें आप डिले नहीं करो, टाइम से दो, क्योंकि इससे सारा मैकेनिज्म ठीक चलता है। और अगर हम गड़बड़ी करते हैं तो फिर सब चीज़ों को दिक्कत आ जाती है, सब चीज़ों में प्रॉब्लम आती है। In the event of any discrepancies or disputes, please bring them to the notice of the broker immediately in writing and ensure their prompt rectification. अगर कोई भी डिस्प्यूट हो रहा है तो आप अपने ब्रोकर को राइटिंग में दो और उनसे बोलो कि जल्दी से तेज़ी से तेज़ी इसको रेक्टिफाई करो, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करो। In case of sub brokers dispute, inform the main broker in writing about the dispute at the earliest. अगर आप किसी सब ब्रोकर के संग कोई डिस्प्यूट, अगर कोई चीज़ में प्रॉब्लम हो गई है तो आपको ब्रोकर को, जो मेन ब्रोकर, जो ब्रोकर है, जो स्टॉक ब्रोकर है, उसको आपको राइटिंग में देना है। If your broker, sub broker does not resolve your problems within a reasonable period, please bring it to the attention of the investor service cell. मान लो कि अगर आपने बहुत दिनों से डाल रखी है कंप्लेंट कि भाई इसको सॉल्व करो, बट जो आपका ब्रोकर और सब ब्रोकर है वो आपके पास सुन नहीं रहे हैं टाइम से, तो आप इन्वेस्टर सर्विस सेल में भी जा सकते हो, जो कि National stock exchange की ही इन्वेस्टर सर्विस सेल है। Okay, While lodging a complaint with the Investor Grievances Cell of the NSE, it is very important that you submit copies of all relevant documents like contract note. अब देखो, मैंने आपको पहले ही बताया था ना कि अगर आपके पास कॉन्ट्रैक्ट नोट नहीं है तो जो अथॉरिटी से जिससे आप कंप्लेंट कर रहे हो, they will not listen you, है ना, they won't answer you, they won't solve your problem. तो इसीलिए आपके पास कॉन्ट्रैक्ट नोट होना चाहिए, प्रूफ ऑफ पेमेंट डिलीवरी होना चाहिए कि आपने किया है एक्चुअली में पेमेंट और डिलीवरी शेयर्स का या फिर फंड्स का, अलॉन्ग विद the complaint. आपको कंप्लेंट जो है वो उसको भी लिख कर देना है, ठीक है। Remember, in the absence of sufficient documents resolution of complaint becomes difficult. यहाँ पर वही बात है कि अगर आपके पास अगर सफिशिएंट डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है। Familiarize yourself with the rules, regulations and circulars issued by stock exchanges SEBI before carrying out any transaction. SEBI में मतलब बेसिकली स्टॉक मार्केट में पैसा लगाने से पहले इन सारी चीज़ों को आपको ध्यान से पढ़ना है। इसीलिए हम आपको यहाँ पर पढ़ाते हैं फाइनेंशियल मार्केट मैनेजमेंट पर, ताकि आप लोगों को ये बात सब चीज़ें पता हो और जब आप पैसा लगाएं तो आपको इस तरीके की कोई लॉस ना हो, मतलब इसे फालतू फालतू चीज़ों से कोई रिस्क अराइज ना हो। तो गाइज़ आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आप, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर सकते हैं ताकि आपके पास ऐसी ही और वीडियोस टाइम टू टाइम आती रहें। और telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए for notes. Okay, bye, thank you.